देश में 10 करोड़ जनजाति हैं, इनका समस्या एक अलग टाइप का समस्या है। पहले इस मंत्रालय को सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट में का एक विभाग के रूप में से काम किया जाता था, लेकिन माननीय अटल बिहारी वाजपेयी जी जब प्रधानमंत्री बने तो 1999 में पहली बार ये जनजाति कार्य मंत्रालय बना। और ये 10 करोड़ से ऊपर जो जनजाति हैं, 600 से ज़्यादा टाइप का जो जनजाति हैं, इनका सोशियो इकोनॉमिक प्रॉब्लम, एजुकेशन हो, हेल्थ हो, उनका लाइवलीहुड हो, आवागमन का हो, ये सब प्रॉब्लम जो है इसको एक्सक्लूसिवली देखने के साथ साथ इनका जैसा रेगुलेशंस है, इनका ज़मीन को दूसरा कोई नहीं ले सकता, इनको स्टाइपेंड मिलना चाहिए, इनका एडमिनिस्ट्रेशन एरिया में उनका जो पारंपरिक विधि व्यवस्था को सम्मान देना चाहिए, उसको मान के चलना चाहिए, ये सब व्यवस्था को देखने के लिए ये मंत्रालय बनाया गया है। इस समय में वनबंधु कल्याण योजना एक नया स्कीम हम लोग लॉन्चिंग किया है, जिसका काम है कि इंटीग्रेटेड अप्रोच, मतलब सर्वांगीण विकास। एक ब्लॉक छोटा यूनिट को हम पहले लेंगे और उसका सर्वांगीण विकास कैसे होगा उसके लिए हम ध्यान देंगे। हम लोग जवाहर नवोदय विद्यालय जैसा एकलव्य रेसिडेंशियल मॉडल स्कूल हम लोग चलाते हैं, जिसमें पूरा के पूरा खाना पीना, उनका पोशाक, उनका बाकी जो कंप्यूटर लिटरेसी, जो भी मॉडर्न एजुकेशन हो सकता है उसको हम लोग देते हैं। और ये हम लोग 100 से ज़्यादा स्कूल अभी तक बना चुके हैं और उसमें से हम लोग पढ़ाई करवा रहे हैं। इसके कारण इंजीनियरिंग, मेडिकल और हायर एजुकेशन में पहले जो सीटें खाली रहता था, क्वालिफाई नहीं कर पाते थे शेड्यूल ट्राइब स्टूडेंट, अभी उसमें भरपूर वो लोग क्वालिफाई कर रहे हैं और बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रहे हैं। फाइनेंस तो दो टाइप का है, एक तो डायरेक्ट स्टाइपेंड देते हैं, डायरेक्ट बेनिफिट जो है उनको post matric scholarship and pre matric scholarship है, ये देते हैं। इसके साथ साथ भी हम बहुत कम ब्याज दर में, 5% का ब्याज दर में हम जो एंटरप्रेन्योर्स करना चाहते हैं, कोई व्यवसाय करना चाहते हैं, कोई धंधा काम करना चाहते हैं, उनके लिए भी हम पैसा मुहैया करने के लिए National Schedule Tribe Finance and Development Corporation जो 500 करोड़ का कॉरपोरेशन है वो भी हम लोग बना चुके हैं। स्पोर्ट्स में भी बढ़ावा देने के लिए हम लोग इसको कर रहे हैं। हमारा जो डिस्क्रिशनरी फंड था उसको भी हम लोग बढ़ा रहे हैं और स्पोर्ट्स को अलग से एक स्कीम के रूप में भी स्पोर्ट्स मंत्रालय होते हुए भी ट्राइबल स्पोर्ट्स को प्रमोट करने के लिए हम लोग उसको इंक्लूड कर रहे हैं। हमारा मंत्रालय सबसे पहला वेबसाइट बनाया था। हम लोग को, को एक अवार्ड भी मिला है बेस्ट वेबसाइट के रूप में। हम लोग इस इस साल का अवार्ड भी हमारा मंत्रालय को मिला है। हम ऑनलाइन में बहुत सारे चीज़ रखते हैं ताकि लोग देखते हैं कि ये दूर दराज का इलाका होने के कारण बहुत सारे चीज़ ये मीडिया का कवरेज एरिया में से नहीं आता है। लेकिन आज का समय में क्योंकि मोबाइल इंटरेक्शन बढ़ रहा है और वो भी ट्राइबल में भी बढ़ रहा है, तो इसके कारण आपका विजुअल फुटेज या ऑडियो आपका क्लिप्स ये सब आने में कोई तकलीफ नहीं हो रहा है। और बहुत सारे इन्फॉर्मेशन भी आजकल का जो मेन मीडिया में ये ऑटोमेटिक परकुलेट कर रहा है, ये अंदर में आ जा रहा है। स्किल डेवलपमेंट के लिए हमारा मंत्रालय का एक स्कीम है वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर के लिए, तो उसमें जो जो उस एरिया के आवश्यक है, जैसा आपका इलेक्ट्रीशियन हो, फिटर हो, या वहाँ का वेविंग हो, बाकी कारपेंट्री हो, उस एरिया के जो जो काम उस एरिया में करने से, उनका ट्रेनिंग देने से उनको वो लोग अपना रोज़गार बढ़ा सकते हैं, अपना जीवन जीविका बना सकते हैं, उसके लिए भी व्यवस्था है। उसके लिए भी हम लोग प्रोत्साहन देते हैं, स्टाइपेंड देते हैं और पूरा फुल ग्रांट भी दे के उसको हम लोग चलवाते हैं। आप महिला सशक्तिकरण योजना हमारा पहले चल पड़ा, जिसका आज सेल्फ हेल्प ग्रुप उसका फाइनेंस करना, बहुत कम रेट में फाइनेंस देना, point five percent rate of interest में जो फाइनेंस देना, ये सब अपना मंत्रालय का भी एक योजना है। इसके कारण भी महिला लोग अपना घर में रहते हुए भी बहुत सारे छोटा छोटा कुटीर उद्योग और आपका self help group, marketing network और बहुत सारे काम भी, सरकारी काम भी उसमें वो लोग कर रहे हैं। इस शेड्यूल ट्राइब का योजना को लागू करने के लिए हम लोग आईटीडीए एंड आईटीडीपी है, इंटीग्रेटेड ट्राइबल डेवलपमेंट एजेंसी, जैसे डीआरडीए है, भारत सरकार के बहुत सारे योजना को लागू करने के लिए डिस्ट्रिक्ट लेवल में है, ऐसा बहुत सारे एरिया में हमारा आईटीडीए, आईटीडीपी है, कुछ छोटा छोटा पॉकेट को लेके माडा पॉकेट बोलते हैं हम उसको, मॉडिफाइड एरिया डेवलपमेंट एजेंसी है, और छोटा छोटा इंटीग्रेटेड क्लस्टर भी है। तो इसलिए जो एजेंसी है, जो हमारा वर्किंग यूनिट है, वो एक टाइप का आ, सभी एरिया में कवर्ड है। और इसके लिए जहाँ कम है और जहाँ ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट है, ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट को आईटीडीपी एरिया में हम मॉनिटरिंग करते हैं, जहाँ कम है उसको हम क्लस्टर के रूप में, माइक्रो प्रोजेक्ट के रूप में या माडा प्रोजेक्ट के रूप में हम लोग काम करते हैं। हमारा ग्रीवांस वेबसाइट है, वेबसाइट में हमारा ग्रीवांस पोर्टल है, उसमें वो रजिस्टर्ड कर सकता है। हम लोग का टोल फ्री नंबर है, उस टोल फ्री नंबर में भी वो डायल करके हमको बात कर सकता है। बाकी ईमेल आईडी है और इसमें भी हम लोग को मेल करके अपना ग्रीवांस हमको कर सकता है।